ये एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के एक्सपायरी के jackpot ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और bank nifty और nifty में जो मोमेंटम होने वाला है उसके पीछे का प्राइस एक्शन का प्लस option chain analysis का लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है पंद्रह मिनट का। अगर आप देखोगे तो मार्केट जो है वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के करीब आ चुका है। अभी कल मार्केट कैसे ओपन हो सकता है इसका आइडिया हमें डाउ जोन्स से आ सकता है। अभी आपके सामने मैंने डाउ जोन्स का आवरली चार्ट लगाया हुआ है। तो हम लोग जब 25 तारीख को क्लोज हुए तो, तो 25 तारीख का क्लोजिंग हमारा ये प्राइस के करीब आ चुका था। अगर आप देखोगे तो वहां से हम लोग ऑलमोस्ट ऊपर ही ट्रेड कर रहे हैं। तो आज रात के दिन मार्केट अगर इसी लेवल के ऊपर ट्रेड करता है डाउ जोन्स तो प्रोबेबिलिटी ये है कि हम लोग गैप अप के साथ कल खुल जाएंगे। तो अगर हम लोग कल गैप अप के साथ खुलते हैं तो हमें किस तरीके से ट्रेड करना है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो market continuously one sided upside का मोमेंटम दिखा रहा था। कल अगर मार्केट 200-300 पॉइंट के गैप अप के साथ खुलता है तो इमीडिएट आप बाय करना प्रेफर मत कीजिए। क्यों इमीडिएट बाय करना प्रेफर मत कीजिए? क्योंकि जो लोगों ने नीचे वाले लेवल पे बाइंग के पोजीशन बने रहेंगे उनको यहाँ पे गैप अप के बाद एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता रहेगा और वो फिर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करना प्रेफर करेंगे, जिससे मार्केट जो है वो थोड़ा सा नीचे आ सकता है। अगर मार्केट यहाँ पे नीचे आता है तो ये जो रेजिस्टेंस लेवल है जिसको मार्केट ने दो बार रिस्पेक्ट किया है और यहाँ पे तीसरी बार स्लाइटली रिस्पेक्ट दिखाया हुआ है, इसके ऊपर क्लोज होने के बाद दोबारा जब मार्केट यहाँ से आएगा तो यहाँ पे सपोर्ट लेने की हाई प्रोबेबिलिटी है। तो कल प्रॉफिट बुकिंग के बाद, इनिशियल प्रॉफिट बुकिंग के बाद मार्केट यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाता है तो उस केस में हम लोग सैंतीस हज़ार सात सौ का जो कॉल है वो सैंतीस हज़ार सात सौ के कॉल को बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जो रहेगा वो साठ से सत्तर पॉइंट का रहेगा और टारगेट जितना गैप अप के साथ खुलेगा उसके ऊपर का हम लोग रख सकते हैं। अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट या थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है और जैसे ही सैंतीस हज़ार सात सौ उनतालीस के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग सैंतीस हज़ार सात सौ का जो कॉल है वो सैंतीस हज़ार सात सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। ऊपर की साइड में टारगेट जो रहेगा हमारा अड़तीस हज़ार के लेवल के करीब का टारगेट यहाँ पर हम लोग रख सकते हैं। कल के दिन अड़तीस हज़ार के लेवल के करीब किस तरीके का प्राइस एक्शन है और ओपन इंटरेस्ट का डेटा बनता है, ये दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके ऊपर हमारा नेक्स्ट डायरेक्शन क्लियर हो जाएगा। अगर मार्केट बहुत ही गैप डाउन के साथ खुलता है तो सैंतीस हज़ार का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह मार्केट में यहाँ पर काम कर सकता है। तो मैं यहाँ पे किस तरीके का प्राइस एक्शन और ओपन इंटरेस्ट का डेटा बनता है वो देख के अपने इस फ्री वाले चैनल में अपडेट कर दूंगा, जहाँ पे मैं nifty bank nifty ऑप्शन के फ्री के सिग्नल्स देता हूँ। जैसे कि मैंने परसों के दिन यहाँ पे nifty का सिग्नल दिया था, ऑप्शन दिया था बाय करने के लिए एक पे, और इस ऑप्शन में हम लोगों ने 119 पे बाय करके एक के ऊपर प्रॉफिट बुक कर लिया। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है जहां पे एक लाख नब्बे हज़ार के करीब लोग जुड़े हुए हैं। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है। ये bank nifty का ऑप्शन चेन 27 जनवरी के मंथली एक्सपायरी वाला है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अड़तीस हज़ार का जो लेवल है, ये अड़तीस हज़ार के लेवल के ऊपर अठारह लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। तो जब मार्केट यहाँ पर आएगा तो इस तरीके इसमें किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का चेंज चेंज होता है, यहाँ पे हम ओपन इंटरेस्ट चेंज के कॉलम में देखेंगे और फिर उस तरीके से डिसीजन ले लेंगे। और वीडियो के एंड में मैं jackpot ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है ये भी आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। अभी देख लेते हैं कि nifty का प्राइस एक्शन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे आपके सामने मैंने nifty का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है पंद्रह मिनट का। परसों के दिन अगर आप देखोगे तो इनिशियली मार्केट ने एक वोलाटाइल मोमेंटम दिखा दिया, लेकिन जैसे ही इस ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट मिला हम लोगों को अपसाइड का बहुत बड़ा टारगेट भी यहाँ पर मिल चुका है। और इसी मोमेंटम में हम लोगों ने ये फ्री वाले चैनल में ये सिग्नल देके यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया हुआ है। अभी कल के दिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन सा लेवल रहेगा, तो ये सत्रह हज़ार एक सौ चौरासी का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। कल मार्केट अगर फ्लैट ओपन होके इस लेवल के करीब आ जाता है तो यहाँ से मार्केट बाउंस बैक देने की प्रोबेबिलिटी है। तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार दो सौ का जो कॉल है वो सत्रह हज़ार दो सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। अगर कल के दिन मार्केट एकदम छोटा सा गैप डाउन होता है और इस हाई को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो इस हाई को ब्रेक करने के बाद हम लोग सत्रह हज़ार तीन सौ का कॉल भी बाय कर सकते हैं। उस केस में हमारा टारगेट जो रहेगा वो सत्रह हज़ार तीन सौ साठ सत्तर तक का हमारा टारगेट यहाँ पे रह सकता है। यहाँ पर हम लोगों को एक बात के ऊपर फोकस करना पड़ेगा कि मार्केट कहाँ पर ओपन हो रहा है। अगर आप देखोगे तो कल के दिन मार्केट बहुत ही बड़ा गैप अप के साथ ओपन हो जाता है सत्रह हज़ार चार सौ के करीब। तो सत्रह हज़ार चार सौ के करीब से मार्केट में जो है वो एक प्रॉफिट बुकिंग आप लोगों को दिखाई दे सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है यहाँ पर एक अच्छा खासा प्रॉफिट कुछ लोगों को मिलता रहेगा जो लोगों ने नीचे वाले रेट पर बाय किया रहेगा। बस हिस्टोरिकली अगर आप देखोगे तो एक डाउन साइड का मोमेंटम इसी पॉइंट से चालू हुआ था। तो जो लोगों ने यहाँ पर सेल करके अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया रहेगा, अभी जो लोग साइड लाइन पर बैठे रहेंगे वो दोबारा सत्रह हज़ार चार सौ के करीब के लेवल पर एक्टिवेट हो जाएंगे और उनकी वजह से मार्केट में यहाँ पे एक छोटा सा फॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना है। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट करता है। यहाँ पे मैंने आपके सामने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है सत्ताईस जनवरी के मंथली एक्सपायरी वाला। ये ऑप्शन चेन में हम लोगों को कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना है, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि सत्रह हज़ार चार सौ का जो लेवल है ये सत्रह हज़ार चार सौ के लेवल के करीब चौंतीस लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, सत्रह हज़ार तीन सौ के करीब तैंतीस लाख का और सत्रह हज़ार दो सौ के करीब में उनतीस लाख का।
मतलब यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम ओपन इंटरेस्ट सभी तीनों स्ट्राइक प्राइस के ऊपर बना हुआ है। यह हमें इंडिकेट करता है कि जो राइटर है उनमें थोड़ी सी कन्विक्शन की कमतरता है, तो इसी कन्विक्शन के कमतरता का हम लोग फायदा ले सकते हैं। अगर 17,500 का लेवल देखेंगे तो उसमें 72 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। मतलब ये जो लेवल है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल की तरह एक्ट होने की प्रोबेबिलिटी है। लेकिन ये नीचे की साइड में जो रेजिस्टेंस लेवल है ये थोड़े से वीक हो चुके हैं। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ये है कि मार्केट अगर अपसाइड का प्राइस एक्शन के हिसाब से मोमेंटम दिखाता है तो ये लेवल कल के दिन ही मार्केट में ब्रेक हो सकता है। तो जिन लोगों को ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दे दिए है और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, आप वहां पर जाके देख सकते हो। अगर हम लोग पुट की साइड में देखते हैं तो पुट की साइड में ये 17,000 का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा, लेकिन मार्केट ऑलरेडी वहां से बहुत ऊपर आ चुका है तो ये लेवल हमारे लिए ज़्यादा मायने नहीं रखेगा। हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से रहेंगे, जो at the money strike price के करीब रहेंगे वो वाले लेवल हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो 17,200 का जो लेवल है वहाँ पे 31 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। ठीक है, एक्सपायरी के हिसाब से ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आज के दिन जो छुट्टी था 26 जनवरी के कारण उसकी वजह से कल थोड़ा प्रीमियम डीके ज़्यादा ही फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे पहले हाफ एन आवर में किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट बनता है और फिर उस हिसाब से हम लोग डिसीजन ले लेंगे कि हमें कौन से साइड में ट्रेड लेना है। तो मैं अपने फ्री वाले ट्रेड्स इस चैनल में अपडेट कर दूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। सॉरी, मैं आपको jackpot ट्रेड कैसे आइडेंटिफाई करना है ये बताना भूल गया। मैं अभी आपको बताता हूँ कि कल के दिन एक्सपायरी के दिन jackpot ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है। jackpot ट्रेड जिसको आप हीरो या जीरो ट्रेड बोलते हैं उसके लिए आपको डेढ़ बजे तक वेट करना पड़ेगा। फिर डेढ़ बजे के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, ये सा स्ट्राइक प्राइस कॉल की साइड में ढूंढना पड़ेगा जिसके ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। मान लो कि 17,300 के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है और डेढ़ बजे के बाद मार्केट इस लेवल को ब्रेक करने के बाद यहाँ पर सस्टेन करता है, तो आप क्या कर सकते हो, out of the money call option जो है जिसका प्रीमियम 15 से लेके 20 रुपए तक है उसको बाय कर सकते हो, जिसका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र 5 रुपए का रहेगा। और टारगेट कैसे लगाना है इसके बारे में ऑलरेडी मैंने YOUTUBE के ऊपर वीडियो बना के रखे हुए हैं, आप वहां पे जाके वो वीडियो चेक कर सकते हो। तो जैसे ही मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगा, नीचे वाले स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जितने भी राइटर लोगों ने सेलिंग के पोजीशन बनाए रहेंगे वो सब राइटर लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे। तो इनके ट्रैपिंग की वजह से मार्केट में जो है वो एक बड़ा अपसाइड का मोमेंटम आ जाएगा, जिसको हम लोग शॉर्ट कवरिंग का अपसाइड का रैली बोलते हैं। क्योंकि डेढ़ बजे के बाद सिर्फ साढ़े तीन बजे तक ही ये लोगों के पास टाइम रहेगा कि मार्केट में से निकलने के लिए। तो उनके इसी बेनिफिट उनके इसी कमजोरी का हम लोग बेनिफिट ले लेंगे और इस शॉर्ट कवरिंग की रैली को हम लोग ट्रैप कर सकते हैं। अभी देख लेते हैं कि पुट की साइड में jackpot का मतलब हीरो या जीरो के ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है, कौन से लेवल के ऊपर हम लोगों को काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी आपको सेम डेढ़ बजे तक वेट करना है और फिर डेढ़ बजे के बाद पुट की साइड में देखना है कि हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कौन से लेवल पर बन चुका है। मान लो कि 17,200 का जो लेवल है वहाँ पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट डेढ़ बजे के बाद बन चुका है और डेढ़ बजे के बाद मार्केट इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करके यहाँ पे थोड़े टाइम के लिए वेट करता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, जो out of the money put option रहेगा जिसका प्रीमियम 15 से लेके 20 रुपए तक रहेगा उसको हम लोग बाय कर सकते हैं और हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस पाँच रुपये का रहेगा और टारगेट जैसा मैंने आपको बताया हुआ है YOUTUBE के वीडियो में मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, वो ऊपर वाले स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जो लोगों ने तेजी के पोजीशन बनाए रहेंगे वो सब तेजी वाले यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और बस उनके ट्रैपिंग की वजह से मार्केट में एक जो है वो लॉन्ग अनवाइंडिंग का बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना है। तो इस तरीके से हम लोग jackpot ट्रेड को कल के दिन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, फ्री के सिग्नल के लिए अपने Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.